कर्मों का फल हमें अवश्य मिलता है, जैसे भी कर्म किये होंगे वैसा ही फल भी मिलेगा आधोनिक होने के चक्कर में इस सत्य को मत भूल जाना मित्रों हम अपने मानव जीवन में जैसे कर्म करते हैं उनका वैसा ही फल हमको इस जीवन में भोगना पड़ता है लेकिन हम इस बात को समय से समच नहीं पाते जब तक हमें इस बात का बोध होता है कि हमने जो भी कर्म किये हैं उनका परिणाम क्या होगा तब तक समय बहुत अधिक भी चुका होता है आईए आज हम जानते हैं कि यह कर्म कितनी प्रकार के होते हैं विडियो शुरू करने से पहिले हम बताना चाहते हैं कि आप हमारे चैनल के नए हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें आपके एक लाइक से ही हम मोटिवेट होते हैं और हमें प्रेना मिलती है हमारे भारत में कई महापुरुषों ने कर्म के विशय में कई शोथ किये हैं हमारे पुरातन धर्म शास्क्रों में भी कर्म फल का बड़ाही विस्त्रित वर्णन किया गया है उनके अध्ययन के अनुसार यह कर्म तीन प्रकार के होते हैं पहिला है प्रियमान कर्म मानव जीवन में नित्य प्रती जो कर्म सुभा उठने से लेकर दिन भर कुछ भी क्रियांतला या कर्म किये जाते है उन्हें क्रियमान कर्म कहा जाता है क्योंकि इन कर्मों के करने से मानव जीवन गतिमान रहता है क्योंकि मुर्दा या निर्जीव वस्तूए कर्म करने में समर्थ नहीं हो सकती नित्य प्रती कर्म करना हर जीव का करतव्य है कोई भी व्यक्ति अपनी बुद्धी के अनुसार कैसे भी कर्म कर सकता है लेकिन यह क्रिमान कर्म उसके जीवित होने और एक गतिशील आत्मा के होने का आभास कराते हैं इस प्रकार से किये जाने वाले नित्य कर्मों का फल अधिकांश साथ साथ ही प्राप्थ हो जाता है जैसे यदि आप भोजन को ग्रहन कर लेंगे तो आपकी घूख स्वथा ही शांत हो जाएगी यदि आप स्नान कर लेंगे तो आपकी बेह स्वच्छ हो जाएगी और आपको सूर्ती एवन सुख का अनुभव होगा इन कर्मों को करने के लिए आपको कोई अतरिक्त शक्ती का उप्योग नहीं करना पड़ता जैसे की दिन भर की ठकान के बाद आपको निद्रा अपने आप ही आजाएगी आपकी ठकान के उतर जाने पर आप स्वय ही उठ जाएंगे किन्तु यदि आप आलस्य को धारन कर लेंगे तो आपका यह कर्म आपको जीवन की गती से दूर ले जाएगा आपको इसके बुश्परिनाम भी भुगतने पड़ेंगे इस प्रकार से किये जाने बाले कर्म प्रियमान कर्म कहलाते हैं दुसरा कर्म है संचित कर्म यह बात तो मिश्चित हो चुकी है कि आपको कर्म तो करने ही पड़ेंगे कुछ ऐसे कर्म भी होते हैं जो कि हम करते तो हैं लेकिन हमें उस समय यह ज्यात नहीं हो पाता कि इन कर्मों का परिणाम क्या होगा इस प्रकार से हम कुछ ऐसे कर्म भी करते हैं जो हमारी द्रिष्टी से बिलकुल सही एवन सटीक होते हैं किन्तु प्रकृती समाज एवन अन्य प्राणियों के द्रिष्टी कोन से उचित नहीं होते हम यह अक्सर यह सोचते रहते हैं कि हमने जो भी किया उसका हमें अच्छा ही परिणाम मिलेगा लेकिन कई बार ऐसा नहीं होता और हमें अपनी कर्म करने की सोच में परिवर्तन लाना ही पड़ता है इस प्रकार से कर्म करते हुए कुछ ऐसे कर्म भी होते हैं जो की हमारे चित की अंतर्द्शा में जाकर एकत्र हो जाते हैं साथ ही उन कर्मों का फल भी चित में ही विद्यमान हो जाता है जब तक हमें अपने इन कर्मों का फल प्राप्त नहीं हो जाता तब तक वह कर्म हमारे चित में भी समाहित रहते हैं इस प्रकार के करमों को संच्चित कर्म, अर्भाथ संचय कर रखे गए कर्म कहा जाता है。 तीसरा कर्म है प्रारब्ध कर्म, जब हमारे कर्म हमें उस दिशांकी और ले जाते हैं, जहां हमारे कर्म हमें पूल्न रूप से फल देने को परिपक भो चुके होते हैं, तब ही इन कर्मों का फल हमें मिलता है इस प्रकार के कर्मों को प्रारब्ध कर्म कहा जाता है इस प्रकार के कर्म हमारे अंतर्मन में लंबे अंतराल के लिए एकत्र रहते हैं यह कर्म कई दिन, कई माह, कई वर्षों तक अर्थात 15 साल, 30 साल, 50 साल, 100 साल या कई जन्मों जब तक एक देह में एक आत्मा का बास है तब तक भी हमारे भीतर ही विद्यमान रह सकते हैं इन कर्मों में अच्छे एबं गुरे दोनों ही प्रकार के कर्मों का समू होता है इस प्रकार से किये गए कर्मों का एक बड़ा भाग लाखों की संख्या में संचित कर्मों के एक विशाल समूह का रूप धारन कर लेता है इस तरह से यदि हम विचार करें तो पाएंगे कि हम अपने एक मानव जीवन में लाखों संचित कर्मों को एक प्रित कर लेते हैं यदि हम अपने पूर्व जन्व के कर्मों को भी इन में सम्मिलित कर लें तो हमें ज्यात होगा कि ऐसे बहुत सारे अंगिनक कर्म अभी बाकी हैं जिनको भोगना अभी शेश है ताकि उनका कर्म फल हमें प्राप्थ हो सके हमारे शास्त्रों में एक प्रकार के ज्यान योग का भी वर्णन किया गया है जैसे ही मनुष्य साधना शैली के द्वारा इस ज्यान योग को सिध कर लेता है उसी समय उसके जीवन में से प्रारप्ध कर्म समाख हो जाते हैं और ऐसा आभास होता है कि वर्षों तक अंधकार में कैद रहने के बाद एक प्रकाश्मे दिपक की रोश्नी से जीवन जगमत साहो उठा है ऐसे कर्मों को आध्यात्मिक व्याकरन भाशा में प्रारप्ध कर्म कहा जाता है मित्रों अपने इस वीडियो के द्वारा हमने आपके सामने कर्मफल के सिध्धान एवं कर्मों के प्रकार के विशय में कुछ जानकारी प्रस्तुत्की है। विशय में अपने विचार देना चाहते हैं तो कमेंट बाक्स में अवश्य लिखें। आपको विडियो अच्छा लगा होगा और आप हमारे चैनल पे नए हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें।